Channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ऑन कर दें। इस video में मैंने पटवार भर्ती दो हज़ार इक्कीस के एडमिट कार्ड बिना किसी रजिस्ट्रेशन नंबर के कैसे डाउनलोड किए जाते हैं उसके बारे में बताया है। तेईस अक्टूबर को महिला अभ्यर्थी और चौबीस अक्टूबर को पुरुष अभ्यर्थी ये परीक्षा देंगे। इस परीक्षा में कुल चौदह लाख युवा शामिल होंगे। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए आठ हजार एक सौ उनसत्तर ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने एक से अधिक आवेदन किए थे। बोर्ड ने नोटिस जारी करके कहा है कि इन अभ्यर्थियों का सिर्फ अंतिम आवेदन ही मान्य होगा। इन अभ्यर्थियों द्वारा पहले भरे गए सभी आवेदन रद्द कर दिए गए हैं। अंतिम आवेदन के आधार पर ही परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी होगा। तो चलिए प्रवेश पत्र डाउनलोड करने का प्रोसेस जान लेते हैं। आप अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और लिखेंगे S S O. S S O लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर एस एस ओ का ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी S S O I D डालनी होगी और उसके बाद में आपको अपने पासवर्ड डालने होंगे और पासवर्ड डालने के बाद में यहाँ पर दिए हुए ये कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करने होंगे। कैप्चा कोड इंटर करने के बाद में लॉगिन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट पोर्टल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। अगर ये ऑप्शन आपके मोबाइल में नहीं दिखाई दे रहा है तो आप अदर ऐप पर क्लिक करके रिक्वायरमेंट पोर्टल का ऑप्शन ला सकते हैं। तो आप अदर ऐप पर क्लिक करेंगे तो सभी ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप रिक्वायरमेंट पोर्टल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रिक्वायरमेंट पोर्टल पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में दिखाई दे रहा होगा, ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हैं गेट एडमिट कार्ड, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको दोबारा से एडमिट कार्ड पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी प्रतियोगी परीक्षा के लिए फॉर्म भरे हैं और जिन प्रतियोगी परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं उनके एडमिट कार्ड यहाँ पर बता देंगे। तो यहाँ पर एक्शन के ठीक नीचे एडमिट कार्ड जब भी जारी होगा तो उस समय यहाँ पर गेट एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो उस पर क्लिक करके आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching my video. Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।